कि नमस्कार मेरा नाम योगेश नागर है और मैं 12 राइस्तान से हूँ और मैंने एक ड्राइवलेस ट्रेक्टर इन्वेंट किया था और मतलब की ड्राइवलेस ट्रेक्टर वो है जो बिना ड्राइवर की जरुरत के खेतों के पूरे काम जो एक किषान को करने चाहिए वो ट्रेक्टर खुद करता है जैसे निराय गुडाय सीडिंग कल्टिवेशन स अपको ट्रेक्टर फोयम करता है सिल्प करता है तो वह ट्रेक्टर इन्वेंट किया था मैंने तो वह कैसे किया और क्या उसके पीछे बनाने का रिजन रहा तो मैं आपके सास्थ सेर करता हूं एक्चुली यह बात किये तब पापा फार्मिंग करते थे और कुछ डीजिस की वज़े से और फार्मिंग नहीं कर पा रहे थे तो मैं अपनी स्टेडी कंप्लीट कर रहा था तो उसी बीच मैं यहां पर घर पे आया मेरे घर पे आके मैंने देखा कि ट्रेक्टर कोई चलाब नहीं रहा है पापा रेस्ट कर रहे है थे बला वहां उनको तो तब ट्रेक्टर मैंने ड्राइव किया था रहर ट्रेक्टर करते-करते मुझे कुछ सी प्रोब्लम भी फेस करनी पड़ी दूब में के तो मैं जो हाड़ वरक एक फार्मर करता है तो वो तो एक फार्मर करता है वे सम्मिक कर नहीं पाया था तो यह मेरे सामने प्रोब्लम थी मैंने एक दाइन दो दिन ऐसे ट्रेक्टर ड्राइव किया बट फिर मेरे बस में नहीं था कि ट्रेक्टर को मैं और ज्यादा दिन चला पाऊं क्योंकि इतना हार्डवर करना पड़ता था दोल मेक्टी जब कुछाओ तो इस वजह से एक दिन मैंने सजय की ट्रेक्टर को कुछ ऐसा ट्रेक्टे कल कर जाए जिससे ट्रेक्टर में जो प्रोब्लम होती ट्रेक्टर ड्राइव करते समय तो यह सोल्व हो जाए तो इसी के लिए फिर मैंने एक दिन सोचल मीडिया का सब्सायरा लिया पर मैंने चेक किया गूगल यूटूब सब कुछ चेक किया कि ड्राइवलेस ट्रेक्टर कैसे बना वक्ते हैं तो कोई सोचल मीडिया पर अब तक ऐसी चीज अपलोड नहीं हुई थी या कोई ऐसी किसी नहीं डाली थी कि ड्रेवलेस ट्रेक्टर कैसे बनाखे है किसी क्या बट इतना मुझे पता लग गया कि ड्रेवलेस्ट ट्रेक्टर होता है और फोरेंट कंट्रीज में इसको यूज लिया जाता है तब मैंने थोड़ी सी जाचा फरकार डिस्टिब्यूटर से डिलर से सबसे बात की तो उन्होंने मना कर दे कि फोरेंट से ड्रेवले रुपे दे दी डिए पापानिज दे दिये तब मैंने उनको एक्षेंपलवाईस दिखाया कि ट्रेक्टर आगे और फीड चलना चाहिं तो मैंने 505 मोबाई शेक्टर से लेकर आया उनको मैंने अपने होड़ीं मोडिफाइब किया क्या रिक्टर के अकोडिंग बनाया तब ट्रेक्टर जब आगे पीछे चल सकता है रिमोडली तो यह पूरे काम भी गर सकता है तो सबको बिली होने बाद फिर पापा ने मुझसे पूच्छा मेरी कितनी आउसकता है प्रेस हो की तो मैंने पचास जार रूपे के सम्थिंग पापा से लिये थी पचास जार रूपे ले प्रोपर फिट आजये तो उसको भी मुझे बनाना था मैं बार से जो भी पार्ट लेके आया कोपर मोटर सब कुछ लेके आया मैं बेटरीज वगिरा सब कुछ रीशिवेर सब कुछ लेके आने के बाद घर पे मैंने उसको जोड़ना स्टार्ट कि ए इन सब चीजों को तो cator Вनारा था हमें तो उसमें failure बीं इतने नहीं थें Ajna बीस बार में फैल कोर higher बनाते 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 एक बारे में क्लच का प्रेसर अच्छे से नहीं आया और एक बार था तो मसीन ने लोड़ी नहीं लिया तो इस वज़े से मैं ऐसे फैल होता रहा लेकिन उससे मुझे सीखने को मिला जो भी फैलर होते हैं तो वो कुछ ऐसे डिसपॉंटेड नहीं करते जो भी फैलर होते हैं उन से हमें कु जल रहे हैं उससे हमारा काम नहीं होगा कोछ से दूसरा रस्ता में डूनना जीए उससे हमारा काम हो गा तो पेलर से सिख्आ आते हैं कि जो तरीके मेंने सीखे फेलियर से भी तो भी मेरे कापी काम के हैं तो ऐसे ही ट्रेक्टर में स्टेरिंग क्लाच ब्रेक एक्सिलेटर सब कुछ जो मुझे कंट्रोल करना था पूरी ट्रेक्टर में लगवाइच 14-15 फीचर्स होते हैं तो वह मुझे पूरे के पूरे रिमोट ले कंट्रोल करने थे और एक्यूरेट वर्किंग करवाना था उनसे जिसे एक ड्राइवर करता है सेम वैसे ही मुझे उनको कंट्रोल करना था ताकि मैं कमांड दूं और वो वर्क करने लग जा तो ऐसे करके मैं पूरे ट्रेक्टर को बनाते बनाते च्छे महीने लग गए और च्छे महीनों में मैं 20 बार फैल हूँ तो इस में मैंने अपनी जर्णी नहीं रोखी क्योंकि मुझे पता था कि जब मैं इतना काम कर चुगा हूँ तो अब इसको अगर मैं छोड़ देता हूँ तो मेरी जो मेहनते और जो पापा का इन्वे गर बनाया मैंने बनाते-च्योने लगे और लिया कि मैंने प्याचर सुनित कर लिआ कि अंदिंड करने के बाद उसको 1 दिन में asleep लेकर ज़ेए तो फिक चला के नहीं लोगों अपने पर्श टाइंब देखा कि ट्रीकταर बेना ट्राइवर के कैसे चल रहा है या कोई ऐसा एक्सिद्ट हो गया जिससे ड्राइवर सिड्न से अठके ओर ट्रेकटर अपने आफ सेL peace चल रहा है तो एसा कुछ हो गया है एक जो समधधरी सरे ट्रैक्टर चलना चीए जो एक ड्राइवर के अकोडिंग चलना चीए तो ट्रैक्टर से हुएसा वर्क कर रहा था तो सब को एक अलगी फिलिंग आ रही थी, अलगी लग रहा था कि यार यह हो क्या रहा है तो सब अपने वीडियो मोबाइल में वीडियो बनाने लग गया कोई रिकोर्ड करने लग गया तो ऐसे करने लग गए तब मैंने ट्रेक्टर से पर्स टाइम ड्राइव किया था तो उस चे मैंने कापी जमीन पे काम किया और रिमोट लिवर किया तो गाउं वाले भी बहुत कुछ थे, सब बहुत कुछ थे और सब पापा को थैंक्यू बोल रहे थे कि उन्होंने मुझे इस काबिल आगे बढ़ाया और मेरा सपोर्ट किया हाला कि उन्हें वो लोग भी सा मिलते जो पापा को पहले ताना मार रहा करते थे वो बोलते थे कि यार तेरे लड़के को पढ़ाय छोड़ कि यह क्या बना रहा है क्या कर रहा है बिना बज़े ही पेसे बरबाद कर रहा है टाइम वेस्ट कर रहा है पढ़ाय नहीं करता तो ऐसे ताना मारते थे तो वो भी लोग थे जो पापा को थैंक यू बोल रहे थे और पापा को एक प्राउड फिल हो रहा था कि मैंने कुछ किया है तो ये मेरी जन्नी थी तो इसलिए मैंने ये ट्रेक्टर का इंवेंट किया और ट्रेक्टर को बनाते वक्त मुझे जो सामान चीये थे वो सामान हाला कि कहीं बार से नहीं आए वो जो भी पार्ट थे वो सब पार्ट यहीं के थे इंडिया के थे बस उनको जरुए थी तो एक ढूनने की तो ऐसे ही ये मेरी जर्णी रही और मैं एक तरीके से मापी चाहता हूँ कि मैं आप सब के बीच आनी पाया क्योंकि COVID-19 का इतना ज्यादा फर्वाव हो चुका है तो इस वज़े से सेक्योर्टी वाइज जो गौवर्मेंट ने आदेश निकाले तो उसका भी पालन करना जरूरी है तो आप से भी यह कहना है कि समल के रही है सुरक्षित रही है थैंक्यू